डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे YouTube channel Dharmendra Garg English classes में स्वागत है। इससे पहले मैं टेंस के ऊपर नाइन वीडियोस बना चुका हूँ। आज ये टेंस के ऊपर मेरा दसवां वीडियो है, जिसमें हम बात करने वाले हैं Future Continuous Tense और इसके सभी महत्वपूर्ण यूजेस के बारे में। अगर आपको टेंस के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करनी है तो मेरे पिछले वीडियोस को अवश्य देखें। तो चलिए अब हम बात करते हैं Future Continuous या Future Progressive Tense के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Future Continuous Tense में सेंटेंस जो स्ट्रक्चर है वो हमें किस तरीके से करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस यानी साधारण वाक्य में। तो सबसे पहले हमें सब्जेक्ट लगाना है, उसके बाद will, will be, shall be, उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी हमें ऐड करनी है और ऑब्जेक्ट। हम बात कर रहे हैं Future Continuous Tense के बारे में अफर्मेटिव सेंटेंस के अंदर। For example, she will be sleeping this time tomorrow, यानी कल इस समय वह सो रही होगी। तो यहाँ सी के साथ मैंने विल का यूज किया है, उसके बाद बी और मेन वर्ब में आईएनजी। ये नीचे सेंटेंस में देखिए आई के साथ सेल का यूज किया है, उसके बाद बी और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। तो इस तरीके से हमने अफर्मेटिव सेंटेंस का कंस्ट्रक्शन किया। अब हम बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंस के बारे में। तो हमें सब्जेक्ट लगाना है, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब यानी विल लगाना है, उसके बाद नॉट, उसके बाद बी लगाना है, ऑब्लिक सेल not be और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करना है और उसके बाद object. For example, she will not, she will not be sleeping this time tomorrow या I shall not be sleeping this time tomorrow. अब बात करते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी हमें प्रश्न का निर्माण किस तरीके से करना है Future Continuous Tense में। तो हमें will shall को सब्जेक्ट से पहले लगाना है। क्वेश्चन बनाते समय will shall को सब्जेक्ट से पहले लगाना है, सब्जेक्ट के बाद बी लगाना है, उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करना है, ऑब्जेक्ट और then question mark. For example, will she be sleeping this time tomorrow, क्या वो है इस समय कल सो रही होगी। और ऐसे ही दूसरा एग्जाम्पल है shall I be sleeping this time tomorrow, क्या मैं इस समय कल सो रहा होऊँगा। अब बात करते हैं इंट्रोगेटिव नेगेटिव यानी प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य। इसमें हमें वही सब्जेक्ट से पहले will shall लगाना है, लेकिन सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है सेंटेंस को नेगेटिव बनाने के लिए, उसके बाद बी, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और then object. For example, Will she not be sleeping this time tomorrow, क्या वो है कल इस समय सो रही नहीं होगी, या shall I not be sleeping this time tomorrow. तो इस तरीके से Future Continuous Tense में हम सेंटेंस कंस्ट्रक्शन करते हैं। Future Continuous Tense में will oblique shall के साथ बी लगाना है, उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करना है। अब बात करते हैं Future Continuous Tense में, Future Continuous Tense की जो डिफरेंट महत्वपूर्ण यूज हैं उनके बारे में। सबसे पहले हिंदी आइडेंटिफिकेशन, यानी हिंदी वाक्यों के अंत में रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी आदि आते हैं। तो इसके पहले यूज के बारे में बात करते हैं। तो देखिए Future Continuous Tense is used to express those actions which will be in progress at a time in future. यानी Future Continuous Tense का यूज उन एक्शंस के लिए किया जाता है जो फ्यूचर में, जो भविष्य में किसी समय प्रोग्रेसिव होंगे, यानी चल रहे होंगे, यानी फ्यूचर में कोई काम चल रहा होगा, प्रोग्रेसिव होगा, उस एक्शन को व्यक्त करने के लिए हम Future Continuous Tense use करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे पहला सेंटेंस है don't come after nine A M, यानी मैं कह रहा हूं कि नौ बजे के बाद मत आना, अभी नौ बजे नहीं है, नौ बजेंगे, तो नौ बजे के बाद मत आना। उस समय क्या हो रहा होगा, I will be sleeping, यानी मेरा एक्शन ये प्रोग्रेसिव होगा, मैं नौ बजे आओगे तो उस समय मैं सो रहा हूँगा। तो चूंकि नौ भी बजेंगे, फ्यूचर की बात कर रहे हैं और ये स्लीप का एक्शन प्रोग्रेसिव होगा, तो इसलिए Future Continuous Tense हमने यूज किया है। ऐसी बी एग्जाम्पल देखिए, दिस टाइम टुमारो, यानी इस समय कल, कल की बात कर रहे हो, लेकिन कल भी इस समय I shall be sitting on the beach in Singapore, मैं सिंगापुर में एक बीच पर बै-, बैठा हूँगा, तो मेरा एक्शन ही प्रोग्रेसिव होगा कल इस समय। ऐसे ही I wonder what will be doing at this time tomorrow, तो देखिए यहाँ पर भी देखिए एट दिस टाइम टुमारो की बात कर रहे हैं, यानी एक्शन प्रोग्रेसिव है यहाँ पर भी, इसलिए Future Continuous use हुआ है। चौथी में देखिए his children will be waiting at the airport to meet him, उसके बच्चे इंतजार कर रहे होंगे उसका एयरपोर्ट पर मिलने के लिए। ऐसे देखिए ई एग्जाम्पल देखिए, व्हेन आई गेट होम, जब मैं घर, when I get home my wife will probably be watching TV, यानी जब मैं घर पहुंचूंगा, अभी घर पहुंचा नहीं है वो, तो व्हेन आई गेट होम, जब मैं घर पहुंचूंगा तो मेरी जो पत्नी है वो टीवी देख रही होगी, तो यानी ये एक्शन प्रोग्रेसिव होगा मेरी वाइफ का, तो यहाँ विल के साथ बी और मेन वर्ब में हमने आईएनजी यूज की है। ऐसे ही we shall be travelling all night next week की बात कर रहे हैं, तो नेक्स्ट वीक ऑल नाइट हम यात्रा कर रहे होंगे। और ऐसे जी एग्जाम्पल है, we blank space sit in our new house at this time next Sunday, यानी अगले संडे इस समय हम हमारे नए घर में बैठे होंगे, तो यानी ये एक्शन जो है वो प्रोग्रेसिव होगा। तो फ्यूचर में जब कोई एक्शन प्रोग्रेसिव होता है उसको एक्सप्रेस करने के लिए Future Continuous Tense use करते हैं। अब बात करते हैं इसके सेकंड यूज के बारे में। देखिए we also use Future Continuous Tense to talk about actions in the future which are already planned और which are expected to happen at a given time. यानी हम Future Continuous Tense उन एक्शंस को एक्सप्रेस करने के लिए भी करते हैं जो हमने पहले से ही प्लान कर लिए, यानी जो भविष्य में होंगे लेकिन वो पहले से ही प्लान्ड है।
इस तरह के एक्शन को एक्सप्रेस करने के लिए हम प्रेजेंट Continuous Tense का भी यूज कर सकते हैं। जब हमने प्रेजेंट Continuous Tense के बारे में बात की थी तब हमने बताया था कि प्रेजेंट Continuous Tense का एक यूज ये भी होता है कि वो फ्यूचर टाइम को एक्सप्रेस करता है जब एक्शन पहले से प्लान्ड हो जाता है। तो वही सेंस हम यहाँ पर बात कर रहे हैं उसी सेंस की, जैसे Riya will be going to Lucknow tomorrow, यानी कल रिया लखनऊ जा रही है, तो एक्शन पहले से प्लान्ड है, तो will be going, तो हमने Future Continuous Tense use किया है। हम इसको ऐसे भी बना सकते थे, Riya is going to Lucknow tomorrow. ऐसे दूसरा एग्जाम्पल है, he will be meeting us next week, next week वो हमसे मिल रहा है कि हमसे मिलेगा, तो इसका मतलब एक्शन पहले से प्लान्ड है, तो इसलिए यहाँ पर Future Continuous Tense use किया है। तीसरा, I shall be staying here till Sunday, अगले संडे तक मैं यहाँ पर ठहर रहा हूँ। या I shall be seeing Mukesh this afternoon, इस दोपहर को मैं मुकेश से मिल रहा हूँ। या we shall be going to Dublin, next week हम डबलिन जा रहे हैं, तो एक्शन पहले से प्लान्ड है, उसको बनाने के लिए Future Continuous Tense का यूज किया गया है। ऐसे हम क्वेश्चंस Future Continuous Tense में इसी तरह से क्वेश्चंस भी बना सकते हैं। क्वेश्चन बनाने के लिए, अ, जैसे will you be और उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाइए, उसमें आईएनजी लगाइए। किसी के प्लान के बारे में अगर आपको पूछना है तो जैसे will you be using your bicycle this evening, क्या शाम को आप अपनी साइकिल यूज कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। या will you be getting home late this evening, क्या शाम को घर लेट आओगे आप। या will you be going to the party, क्या आप पार्टी जा रहे हैं। तो यानी क्वेश्चंस में किसी व्यक्ति के प्लान के बारे में पूछने के लिए भी हम Future Continuous Tense का यूज कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं बोर्ड बेस, अ, पैटर्न के बारे में कि जिस तरीके से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहला देखिए blank space, he blank space sleep at four o'clock in the evening, यानी शाम की बात कर रहे हैं, शाम को चार बजे। तो शाम को चार बजे वो सो रहा होगा, शाम को चार अभी बजे नहीं है, तो ये एक्शन उसका प्रोग्रेसिव होगा, इसलिए Future Continuous हमें यहाँ पर यूज करना है। तो Future Continuous के लिए विल लगाना है आपको ही के साथ, बी लगाना है उसके बाद, और स्लीप मेन वर्ब में आईएनजी, तो इसका आंसर होगा will be sleeping. ऐसे B example, it blank space rain when you come back at it night. देखिए जब तुम वापस आओगे रात को, प्रेजेंट सिंपल है यहाँ पर, जब तुम रात को वापस आओगे तो बरसात हो रही होगी, तो ये रेन का एक्शन प्रोग्रेसिव होगा, तो इसलिए it will be raining. तीसरा, बाय दिस टाइम टुमारो, यानी कल इस समय क्या हो रहा होगा, म्यूजिशियन जो हैं वो ऑडियंस को एंटरटेन कर रहे होंगे, तो will be entertaining. ऐसे डी देखिए, she blank space cook food at this time tomorrow, कल इस समय वो खाना बना रही होगी, तो उसका एक्शन कल इस समय प्रोग्रेसिव होगा, तो will be cooking इसका आंसर होगा। और ऐसे पांचवा सेंटेंस है, B blank space swim in the river this time next week, यानी अगले सप्ताह इस टाइम हम नदी में स्विमिंग कर रहे होंगे, तो शैल बी स्विमिंग, इसका करेक्ट आंसर होगा शैल बी स्विमिंग, यानी Future Continuous Tense। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। आज की इस वीडियो में हमने बात की थी Future Continuous Tense के सभी महत्वपूर्ण यूजेस के बारे में। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching and listening.